हेलो एवरीवन, आज के वीडियो में मैं आप लोगों के लिए एक Homemade Body Lotion का रेसिपी लेके आई हूँ। और ये जो बॉडी लोशन है ये विंटर के लिए बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है और बहुत ही कम चीज़ों से बन जाती है। तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। इस बॉडी लोशन को बनाने के लिए सबसे पहले हमें कोकोनट ऑयल लेना पड़ेगा। अगर आपके पास वर्जिन कोकोनट ऑयल है तो ज़्यादा बेहतर होगा, अगर नहीं है तो आप किसी भी तरह का कोई भी ब्रांड का कोकोनट ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। और वैसे भी कोकोनट ऑयल जो है ये हमारे स्किन के लिए बहुत ही अच्छी मानी जाती है। कोकोनट ऑयल से स्किन जो है ये मॉइस्चराइज होती है, रिंकल वगैरह नहीं पड़ती है, एंटी एजिंग का भी काम करती है। तो कोकोनट ऑयल के साथ साथ मैंने यहाँ पे एलोवेरा जेल का ऐड किया है। मैंने यहाँ पे पतंजलि का एलोवेरा जेल लिया है, आप किसी और ब्रांड का भी ले सकते हैं। तो आप इक्वल क्वांटिटी में एलोवेरा जेल भी ले लें। जैसे मैंने यहाँ पे दो चम्मच कोकोनट ऑयल लिया था तो इस पर मैंने डेढ़ से दो चम्मच एलोवेरा जेल भी ऐड कर लिया है। अभी मैं इसमें और एक मैजिकल इंग्रेडिएंट यूज़ करने वाली हूँ जो है ये विटामिन ई कैप्सूल। ये कैप्सूल आपको किसी भी मेडिकल स्टोर में बहुत ही ईजिली मिल जाएगी। आजकल इसका बहुत ही चलन हो रखा है और ये बहुत ही यूज़फुल भी है। तो ये कैप्सूल के अंदर इसका जो ऑयल है इसे हम निकाल लेंगे। मैंने यहाँ पे दो ही कैप्सूल ऐड किया है, आप अगर चाहे तो आप तीन भी कर सकते हैं। ये जो मॉइस्चराइज़र हम बना रहे हैं ये आपके स्किन को 10 से 12 आवर्स के लिए मॉइस्चराइज रखेगा। ये बहुत ही अच्छा काम करता है। ठीक है, पहले आप एक बात बताओ कि आप विंटर में अपने स्किन को मॉइस्चराइज कब करते हो? आप रात में सोने के टाइम में मॉइस्चराइज़र यूज़ करते हो या नहीं? क्योंकि हम हमेशा नहाने के बाद दिन में ही मॉइस्चराइज वगैरह लोशन वगैरह यूज़ करते हैं, लेकिन आपको ये मेनली रात में ही यूज़ करना है। ये लोशन बोल के नहीं, आप कोई भी लोशन यूज़ करें, लेकिन अगर आप रात को अपने स्किन में लोशन अप्लाई करोगे तो आपके जो स्किन है ये रात को ज़्यादा अपने रिपेयर मूड में होती है और आपके जो स्किन है ये बेहतर हो सकती है। अगर आप पूरे रात स्किन को ऐसे सूखा सूखा रख दोगे, पूरा ड्राई रहेगी और दिन में नहाने के बाद आप मॉइस्चराइज़र लोशन वगैरह यूज़ करोगे तो आपको वो विंटर में वो अच्छा बेहतर रिजल्ट नहीं मिलेगा। इसीलिए दिन में आप करें या ना करें, लेकिन सोने के पहले आपको ज़रूर ही अपने बॉडी में थोड़ा तो ध्यान देना ही है। जैसे कि आप देख सकते हैं हमें इसका एक क्रीमी सा टेक्सचर लाना है। अगर आपके पास ब्लेंडर है तो आप इलेक्ट्रिक ब्लेंडर से इसे अच्छी तरह से ब्लेंड कर लें, अगर नहीं है तो आप इसे मिक्सचर ग्राइंडर में डाल के अच्छी तरह से एक दो बार चला लें, लेकिन इससे पहले आपको जो ग्राइंडर है अच्छी तरह से साफ़ कर लेना है। तो आप देख सकते हैं हमारा क्रीमी सा जो बॉडी लोशन है वो तैयार हो चुका है। तो अभी मैं आपको अप्लाई करके दिखाती हूँ। ये जो मॉइस्चराइज़र है ये आपके स्किन को बहुत अच्छी तरह से मॉइस्चराइज़ करेगी, साथ ही ये ज़्यादा स्टिकी चिपचिपा भी नहीं है। इसे अप्लाई करने के कुछ सेकंड्स बाद ही जो ये है आपके स्किन में अच्छी तरह से ऑब्जर्व हो जाती है। ये बहुत अच्छा वर्क करती है। तो I hope ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए अभी के लिए टाटा बाय बाय, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।